नमस्कार छात्रों, आज हम सेवंथ क्लास का एक पाठ है हमारे अतीत पुस्तक का, जनजातियाँ, खानाबदोश और एक जगह बसे हुए समुदाय। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। जनजातियाँ वो होती है जो लगभग जंगलों में या ऐसे वीरान क्षेत्रों में रहती है और हमारे सामाजिक जीवन से वो कटी हुई है, उनके रीति रिवाज भी अलग हैं। तो किस प्रकार उनका इतिहास हम पढ़ेंगे अब, तो काफ़ी महत्वपूर्ण पाठ है ये, बड़े ध्यान से पढ़ना, काफ़ी जानकारियाँ भी मिलेगी आपको इससे। भारत को जानने का बड़ा बहुत अच्छा स्रोत है ये। देखो आप कि इसमें कह रहा है कि अध्याय दो और तीन में आपने देखा कि किस प्रकार राज्यों के उत्थान और पतन हुआ, अलग अलग राज्य बने। इस उठापटक के बीच कलाओं, दस्तकारियों और उत्पादक गतिविधियों, इनकी नई किस्में शहरों और गांवों में फल फूल रही थी। कलाओं की, दस्तकारियों की और उत्पादक गतिविधियों की। एक लंबे अंतराल में कई महत्वपूर्ण राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन हो रहे थे काफी लंबे समय से। लेकिन सामाजिक परिवर्तन जो है ना, समाज में जो परिवर्तन है वो वो हर जगह एक समान नहीं थे, ठीक है, क्योंकि अलग अलग किस्म के समाज अलग अलग तरीकों से विकसित हुए थे। ऐसा कैसे और क्यों हुआ, ये समझना बड़ा ही महत्वपूर्ण है और यही बात हम इस पाठ में सीखेंगे। ये देखिए आप, इस उपमहाद्वीप, उपमहाद्वीप का मतलब है भारत और भारत के आसपास के जो क्षेत्र हैं, इस तरह पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, नेपाल है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, इसको सारे को मिला के हम उपमहाद्वीप बोलते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप। इसके बड़े हिस्से में समाज वर्ण के नियमों के अनुसार विभाजित था। जो हमारा समाज है ना, वो वर्ण के नियम, चार वर्ण कौन से होते हैं? चार वर्ण थे जो ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए थे। कौन से थे? नंबर एक ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। चार थे, एक ब्राह्मण, दो नंबर क्षत्रिय, नंबर तीन वैश्य और नंबर चार शूद्र। ये चार वर्ण थे। उसके बाद विभिन्न प्रकार की जनजातियां थी या जातियां थी, जनजातियां नहीं जातियां थी। तो ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए ये नियम बड़े बड़े राज्यों के राजाओं द्वारा तो स्वीकार किए गए थे। अब बड़े बड़े जो राज्य थे उनके राजा तो इन नियमों को मानते थे, वर्णों के नियम को। इनमें ऊंच और नीच, अमीर और गरीब के बीच फासला बढ़ रहा था इन वर्णों के कारण, ठीक है। वेदों में इन्हीं वर्णों का जिक्र है, चार वर्ण वेदों के अनुसार ही है। और इन्हीं वर्णों ने क्या बढ़ाया? ऊंच नीच, अमीर गरीब, इनके बीच फासला बढ़ा दिया।
दिल्ली के सुल्तान और मुगल काल में श्रेणीबद्ध समाज, श्रेणीबद्ध अब आ गई जातियाँ, इनका समाज तो बहुत ज़्यादा जटिल हो गया। ये तो थी जो हमारी संस्कृति थी, समाज था वो। अब ऐसा समाज है जिसके बारे में पढ़ेंगे जो हमारे बड़े शहरों से परे था, उसको हम बोलते हैं जनजातीय समाज, जो जंगलों में रह रहे थे, ठीक है, इनको आप पढ़ेंगे। अब अलबत्ता दूसरी तरह के समाज भी उसमें मौजूद थे। कौन से? उपमहाद्वीप के कई समाज हैं, वो ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए सामाजिक नियमों और कर्मकांडों को नहीं मानते थे। अब देखो, भारत में भी कई ऐसे समाज थे जो ब्राह्मणों वाले सामाजिक नियमों और कर्मकांडों को नहीं मानते थे, यानी वेदों को नहीं मानते थे, ठीक है। न ही वे कई असमान वर्गों में विभाजित थे, यानी उनमें जातियाँ भी नहीं थी। अक्सर ऐसे समाजों को जनजातीय कहा जाता है, जनजातियाँ कहा जाता है, ठीक है। प्रत्येक जनजाति के सदस्य नातेदारी के बंधन से जुड़े होते थे, उनके आपस में कोई नाते होते थे। कई जनजातियाँ खेती से अपना जीव उपार्जन करती थी, यानी अपनी जीविका किससे चलाती थी? खेती से। दूसरी जनजातियों के लोग क्या करते थे? शिकारी थे, संग्राहक थे, यानी कोई चीज़ें इकट्ठी करना। देखो उनके काम देखो आप, खेती, शिकार करना, संग्रहण करना, या फिर पशुपालना। पशुपालक भी थे वो। प्राय वे अपने निवास स्थान के प्राकृतिक संसाधनों का पूरा पूरा इस्तेमाल करने के लिए इन गतिविधियों का मिला जुला रूप बनाते थे, ठीक है। कुछ जनजातियाँ खानाबदोश थी। अब देखो, खानाबदोश का मतलब क्या होता है? जो एक जगह से दूसरी जगह घूमती रहती थी, उसको बोलते हैं खानाबदोश। जनजातीय समूह संयुक्त रूप से भूमि और चरागाहों पर नियंत्रण करते थे और वे अपने खुद के बनाए नियमों के आधार पर परिवारों का बीच उनका बंटवारा भी करते थे, ज़मीन का और चरागाहों का। चरागाहें वो होती है जहाँ पर पशु चराए जाते हैं, उनका बंटवारा वो परिवार के बीच कर देते थे। अब क्या होता है कि इस उपमहाद्वीप, उपमहाद्वीप समझ गए, भारत और भारत के पड़ोसी देश के विभिन्न हिस्सों में कई बड़ी जनजातियाँ फली फूली। अब देखेंगे हम कौन कौन सी जनजातियाँ आई। सामान्यतः ये जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों और दूसरी दुर्गम जगहों, ऐसी जगह जहाँ पर जाना कठिन हो, कहाँ रहती थी? जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों और दूसरी दुर्गम जगहों पर निवास करती थी। कभी कभी जाति विभाजन पर आधारित अधिक शक्तिशाली समाजों के साथ उनका टकराव भी होता था। देखिए आप, आपस में उनकी लड़ाइयाँ भी होती थी। कई मायनों में इन जातियों ने अपनी आज़ादी को बरकरार रखा और अपनी अलहदा संस्कृति को बचाए भी रखा। आज भी बचाए हुए हैं ये।
लेकिन जाति आधारित और जनजातीय समाज, ये देखो दो प्रकार के समाज है, एक तो जाति वाले, एक जनजातीय। दोनों अपनी विविध किस्म की जरूरतों के लिए एक दूसरे पर निर्भर भी थे, यानी ये इनके काम करते थे और ये इनके काम करते थे। टकराव और निर्भरता के इस संबंध ने दोनों समाजों को धीरे धीरे बदलने का काम भी कर दिया। अब ये कह रहा है कि ये जनजातीय लोग थे कौन? समकालीन इतिहासकारों यानी उस समय के इतिहासकारों और मुसाफिरों ने जनजातियों के बारे में बहुत ही कम जानकारी दी है। कुछ अपवादों को छोड़ दे तो जनजातीय लोग भी लिखित दस्तावेज नहीं रखते थे। अब इनके दस्तावेज लिखित भी नहीं है तो हमारे पास सही जानकारी नहीं है। लेकिन समृद्ध रीति रिवाज, इनके रीति रिवाज बड़े समृद्ध हैं और वाचिक मौखिक परंपराओं का वे संरक्षण रखते थे, यानी वो कथाएँ कहते हैं। यह परंपराएँ हर नई पीढ़ी को विरासत में मिल जाती थी। आज के इतिहासकार जनजातियों का इतिहास लिखने के लिए इन वाचिक परंपराओं का इस्तेमाल करते हैं। यानी लोग जो बड़े बुजुर्ग लोग जो कथाएँ सुनाते हैं ना, उसको हम बोलते हैं वाचिक परंपराएँ, वाचना, बोलना, ठीक है। जनजातीय लोग भारत के लगभग हर क्षेत्र में पाए जाते थे। किसी भी एक जनजाति का इलाका प्रभाव और समय के साथ बदलता रहता था। अब देखो किस क्षेत्र में कौन सी जनजाति थी, हम पढ़ेंगे। अब कुछ शक्तिशाली जनजातियों का बड़े इलाकों पर भी नियंत्रण था। अब पंजाब के खोखर जनजाति, अब देखो पंजाब में कौन सी जनजाति थी? खोखर, ये नोट करना आपको। तेरहवीं और चौदहवीं के स्थान बहुत प्रभावशाली थी इस सदी में। और बाद में देखो तेरहवीं चौदहवीं के बाद में कौन आ गए? गखर आ गए। अब दोनों जनजातियाँ कहाँ हैं? खोखर भी पंजाब में है और गखर भी पंजाब में है। तेरहवीं चौदहवीं में तो खोखर हो गए और बाद में कौन आ गए? गखर लोग। उनके मुखिया कमाल खान गखर, उसको बादशाह अकबर ने अपना मनसबदार बनाया था। मुल्तान और सिंध में मुगलों द्वारा अधीन किए गए पहले लंगा और फिर अर्गुन। ये देखो ये दो जनजातियाँ आ गई अब। ये कहाँ है? सिंध में, ठीक है, लंगा और अर्गुन, ये जनजातियाँ कहाँ आ गई? इन लोगों का सिंध में विस्तृत क्षेत्र था। उत्तर पश्चिम में एक और विशाल जनजाति थी बलोच। अब यह है बलोचिस्तान, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान में पड़ता है। ये लोग अलग अलग मुखिया वाले छोटे छोटे कुलों में बटे हुए थे। और फिर है पश्चिमी हिमालय में गड्डी या गद्दी बोलते हैं, गद्दी गडरिया की जनजाति थी। अब ये हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, हिमालय में गडरियों की जनजाति थी गद्दी, गद्दी बोलते हैं इसको, हिमाचल प्रदेश में है ये। उपमहाद्वीप के सतूर उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व उधर चले गए आप असम में और मेघालय में, वहाँ पर भी नागा, अहोम और दूसरी जनजातियों का पूरी तरह प्रभुत्व था। वहाँ कौन सी थी? नागा, अहोम, अहोम ये असम में थी, ठीक है, ना, नागा जनजाति नागालैंड में थी।
उसके बाद हम आगे चलते हैं कि मौजूदा बिहार और झारखंड के कई इलाके में बारहवीं सदी तक चेर सरदार शाहियों का उदय हो चुका था। अब चेर कहाँ थे आप देखो, आप बिहार और झारखंड में ये थे चेर। बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मान सिंह ने पंद्रह सौ इक्यानवे में चेर लोगों को, चेर लोगों पर हमला किया और उन्हें परास्त कर दिया। उन्हें लूट कर अच्छा खासा माल इकट्ठा कर लिया, लेकिन वे पूरी तरह अधीन नहीं बनाए गए। औरंगज़ेब के समय में मुगलों ने चेर, चेर लोगों के कई इलाकों पर कब्जा जमा लिया था, जनजाति को अपना अधीन बना लिया था। इस क्षेत्र में रहने वाली महत्वपूर्ण जनजातियों में मुंडा, संताल, यद्यपि ये उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे, ठीक है। मुंडा कहाँ थे? बिहार में भी थे, संताल उड़ीसा और बंगाल में भी थे। अब कहा की कर्नाटक और महाराष्ट्र की, कर्नाटक और महाराष्ट्र की पहाड़ियाँ कोली, बिराद और दूसरी जनजातियों के निवास स्थान थे। कर्नाटक महाराष्ट्र में कौन कौन सी थी? कोली, बिराद और अन्य। कोली लोग गुजरात के कई इलाकों में भी रहते थे। कुछ लोग दक्षिण में कोरगा, वेत्तर, मारवाड़ और दूसरी जनजातियों की विशाल आबादी थी। अब आ गए भील। भीलों की बड़ी जनजाति पश्चिमी और मध्य भारत में फैली हुई थी, यानी लगभग मध्य भारत, मध्य भारत का मतलब तो यह है कि मध्य प्रदेश और पश्चिमी भारत का मतलब है राजस्थान। तो भील कहाँ है? राजस्थान में और मध्य प्रदेश में। सोलहवीं सदी का अंत आते आते इनमें कई जगह एक जगह बसे हुए खेती और यहाँ तक कि जमींदार बन चुके थे भील भी। तभी भीलों के कुछ शिकारी संग्राहक बने। मौजूदा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में गोंड लोग बड़ी तादाद में फैले हुए थे। अब देखो गोंड जनजाति ये कहाँ कहाँ है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में। इसके बाद हम देख लेंगे भारत के इस नक्शे से आप देखेंगे तो आपको विभिन्न जनजातियों का पता लग जाएगा। अब देखिए आप यहाँ गक्खर और खोखर ये तो है कश्मीर और पंजाब में। फिर ये लंगा और बलूची ये हो गई आपकी, ये बलूचिस्तान हो गया और ये हो गया सिंध, अरगुन और लंगा सिंध में, पाकिस्तान में है। इसके बाद इधर देखते हैं आप चेर, मुंडा, संथाल ये बिहार और झारखंड के आसपास हैं। इधर है खासी, नागा, इधर नागालैंड में, अहोम असम में, खासी कोच ये आ गई मेघालय में, ठीक है, ये आपको याद करना है इस प्रकार। कोली ये आ गए गुजरात में और भील आ गए आपके राजस्थान में। इसके बाद आ रहे हैं गोंड, बैगास, गोंडवाना, ये गोंडवाना जगह है, ठीक है। ये आ गए आपके महाराष्ट्र में, भील आ गए, कोली आ गए और नीचे आ गए केरल में वेत्तर आ गए, तमिलनाडु में मारवाड़ आ गए और उड़ीसा में खोंड आ गए और इधर आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के आसपास कोयास आ गए। तो इनको आपको नक्शे के हिसाब से भी याद करने हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। ओके।